इस वीडियो में डिसक्रिशन करेंगे हिमाचल परदेश स्टेट इलेक्टिसिटी बोर्ड लिम्टिट के द्वारा एक बहुत इंपोडेंट नोटीस निकाला गया है इस नोटीस के हथार पे ही आपको पता चल पाएगा जो कि 1892 वेकैंसिज एडबर्टाइजमेंट की गई उन्हें भरा किस तरह से जाएगा उसके लिए जो मोड ऑफ स्लेक्शन का प्रोसीजर है पहले तो आपको मैं बता दूँ इस पूरे के पूरे वीडियो में हमेरी बात करें तो हमारी एक नई वेपसाइट है जिसका नाम है इलाइटस्टेडी.org डिस्क्रिप्शन में आपक सारे टिप्स आपको इसी वेपसाइट पर उपलब्द करवाए जाएंगे तो से पहले में बता दो हमाचल प्रदेश इलेक्टिसिटी डिपार्टमेंट में जुनियर टीमेट की पंदरा सो वकैंसी एडबरडाइजमेंट हो चुकी है जुनियर हेलफर वकैंसी की बात करें टोटले दी हम लोग बात करें तो अठारा सो बान में लोगों को रोजगार मिलना है किस डिपार्टमेंट में मिलना है हिवाचल प्रदेश इलेक्टिसिटी बोर्ड में मिलना है ठीक है तो देखिए यहां पर आपको ग्यात होगा 2016 में प्रदेश सरकार के एक नोटिपिके में यह कहा गया है कि जो फिजिकली हैंडिकेप लोग होते है चार परसेंट सीटे उनके लिए रिजर्ब रहेगी लेकिन आप काफी दिल्चस्प आपको यहां पर मिलेगा कि आपने एकसर सुना होगा इससे पहले भी आपने देखा होगा कि यहां पर पूरी के पूरी हम ल नहीं थी लेकिन आप क्या कहा गया जा रहा है इस लेटेस्ट नोटिफिकेशन में जो आपकी स्लेक्शन होगी और 99 मर्क्स से ही होगी किस तरह से नहीं डिवाइट किया गया आपको बता दें मैट्रिक के आपके 60 मर्क्स जूडएंगे जितनी आपकी प्रसेंटेज है मैक् हिमाचन प्रदेश में क्लास 3 और 4 की रेक्विट्मेंट के लिए इंट्रिव्यू नहीं होती है उसके एक इवैल्यूबेशन टेस्ट होता है ठीक है यह इवैल्यूबेशन टेस्ट पहले 15 मार्क्स का हुआ करता था अब इसे 14 मार्क्स का कर दिया गया है जो एक नंबर है यह किसे दिया जाएगा जो फीजिकल हैंडिकेप्ट लोग है उनके रिए रिजर्ब रहेगा मतलब जो आपकी मेरिट है वो 99 में से ही बनेगी इस नमिंतम जानकारी थी और आपको मैं पता दूं 18 वर्स से लेके 45 वर्स के बीच में ही हिमाचन प्रदेश में सरकारे नोकरी प्राफ्त करने के लिए रिजिवटी स्टकार के द्वारा रखी गई है और देखिया आप यहां पर बहुत इंपोर्डेंट लिंक देख पा रहे होंगे जल्दी से हमारी वेबसाइट लेश्टेडी को डाट इन पर काफी भेतरीन बुक्स है इसको भी आप लोग बिजिट चाहिए तो आप यहां से इसको खुद भी इसका स्टेडी कर सकते हैं इसका स्क्रीन स्क्रीन सॉट करके या इसे आप अपने मोईल फोन में भी सेफ कर सकते हैं आपको ग्यात होगा जो यह वेकैंसी थी इसकी जो एड़बर्टीसमेंट नोटीस निकाला गया था चार चे द परसेंट जो इसके लिए रिजर्वेशन दी गई है और किसके लिए दी गई है यह रिटन के बात की जारी ऐसे ओवरॉल वकैंसी की बात करेंगे तो फोर परसेंट रहेगी किसके लिए जो फीजीकली हैं यहां पे आप लिरली इसको देख सकते हैं मोर इनफॉर्मेशन के लिए आप इनकी ओफिसली वेबसाइट को भी बिजिट कर लीजिए थैंक यू बेरी मास कीप वाचिंग इलाश्टेडी यूट्यूब चैनल